पहला जो मिलता है ग्रीन कलर का साइन है, ये आपके मार्क्स को दिखाता है कि आपने कितने मार्क्स में लाए, किस तरीके से लाए। अगला जो साइन है ये टेस्ट डिस्कशन का साइन है। हम अगले पॉइंट पर जाते हैं तो अगला पॉइंट क्या है? अगला पॉइंट है लीडर बोर्ड। यहाँ पे आपको रेड कलर की तीन डंडियां दिख रही होंगी, ये लीडर बोर्ड है। यहाँ पर जैसे ही आप जाते हैं टॉपर की परफॉर्मेंस को आप देख सकते हैं। तो अगला जो है आपको आंसर की है। जय हिंद छात्रों, मैं प्रवीण शर्मा आप सभी का कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम कंपटीशन Community की तरफ से आपके लिए cgpsc 2022-23 के लिए टेस्ट सीरीज लॉन्च किया कर रहे हैं। अब इस टेस्ट सीरीज की जो स्टार्टिंग डेट है वो 2 अक्टूबर से है। आपने टेस्ट सीरीज तो जरूर लेना ही लेना है, लेकिन ये जो वीडियो है ये टेस्ट सीरीज के बारे में बताने के साथ साथ आपको ये भी बताने के लिए है कि टेस्ट सीरीज को आपको एक्सेस कैसे करना है। इसी के रिगार्डिंग में हम इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं कि टेस्ट सीरीज तक आपको पहुंचना कैसे है और टेस्ट सीरीज को आपको चलाना कैसे है, उसको एक्सेस कैसे करना है। सबसे पहले तो हमें इस चीज के लिए किसी भी ब्राउजर पे हमें जाकर कंपटीशन Community को सर्च करना पड़ेगा। यहाँ जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने आप लोगों के लिए कंपटीशन Community सर्च करके रखा हुआ है। तो कंपटीशन Community सर्च करने के बाद में आपके सामने कंपटीशन Community के लिंक्स खुल जाएंगे। आपके पास दिखेगा CGPSC coaching and courses competition Community, ये हमारा जो चैनल का मेन लिंक है। अब इससे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको हमारा जो हमारा वेबसाइट है, जो हमारा ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, वो आपको ओपन होके दिख जाएगा। इस पे आपको जाना है और सबसे पहले तो आपको कोर्सेज में जाके चेक करना है कि आपको cgpsc का टेस्ट सीरीज कहां मिल रहा है। तो इस प्रकार से आपको यहां पर टेस्ट सीरीज के सारे पैकेजेस दिख जाते हैं। तो हम यहां पर बात करेंगे CGPSC phase one plus phase two का जो हमारा टेस्ट सीरीज है उसके बारे में। इक्कीस सौ रुपए इसकी प्राइस है मात्र और मात्र। तो इस कारण यहां पर हम जाएंगे और व्यू कोर्स करेंगे। जैसे ही हम व्यू कोर्स करते हैं तो हमारे पास में ऑप्शन ओपन होते हैं कि आप इसमें क्या-क्या करना चाहते हैं। सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि टेस्ट सीरीज में आपको दिखता क्या-क्या चीज है। सबसे पहले आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज के सारे फीचर्स दिख जाएंगे कि इस टेस्ट सीरीज में क्या-क्या आपको फीचर्स मिलने वाले हैं। इसके साथ में ही आपको cgpsc प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज का स्केड्यूल भी आपको अवेलेबल होता है कि इसमें आपको कब कब कौन-कौन से टेस्ट होंगे। इसके बाद आपको इसे बाय नाउ करना है, तो बाय नाउ पे हम चले जाते हैं। इस पे आप बाय नाउ करेंगे। जब आप इसको बाय नाउ कर लेंगे तो आपसे ये फोन नंबर पूछेगा जिसमें कि आपको लॉगिन करना है। तो मैं अपना फोन नंबर इसमें डाल देता हूं अभी के लिए। फिर आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जैसा कि मैं अपने मोबाइल में अभी देख रहा हूं।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ओटीपी डालकर इसमें लॉगिन कर लिया है हमारे वेबसाइट पर। इसके बाद में आपको बाई नाउ का ऑप्शन है, आपको प्लेस ऑर्डर करना है और उसके बाद में पेमेंट के जो ऑप्शंस दिखाएंगे उस तरीके से आप प्लेस ऑर्डर कर लेंगे। जब आप इसको प्लेस ऑर्डर कर लेंगे उसके बाद में ये डिटेल्स पूछेगा आपको, उसको आपको फिल करना है और उसके बाद आपका जो टेस्ट है वो बाई हो जाएगा। तो इसके बाद आपको क्या करना है कि इसके बाद आपको सीधा सीधा हमारे होम पेज पर जाना है। जब आप होम पेज पर आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक्सेस स्टूडेंट पैनल। आपने एक्सेस स्टूडेंट पैनल किया, यहाँ पे आपको आपके माई टेस्ट वाला जो सेक्शन है इसमें आपके सारे पैकेजेस आपको मिल जाएंगे। क्योंकि ये टेस्ट सीरीज मैंने पहले से ले रखा है तो इसलिए मुझे ये सामने में दिख रहा है। अब ये हमारा टेस्ट सीरीज है, इसके लिए हमें यहाँ पे एक आई का बटन होता है, एक आंख के जैसा दिखने वाला एक बटन होता है, उसे आप क्लिक करेंगे तो ये आपको सारे टेस्ट के ऑप्शंस दे देता है। एक टेस्ट को हम करके देखते हैं जिससे कि आपको पता चलेगा कि टेस्ट स्टार्ट कैसे करना है, देना कैसे और रिजल्ट कैसे देखना है और एनालिसिस उसका जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, वो कैसे देखना है हमें। तो ये टेस्ट को हम स्टार्ट करते हैं एक फॉर एग्जाम्पल के तौर पर। अब यहाँ पर जब आप जाते हैं तो इसमें आपको पूरे दिशा निर्देश, इंस्ट्रक्शंस आपको मिल जाएंगे कि किस तरीके से इस टेस्ट को देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना मीडियम चूज करना है कि आप इंग्लिश हिंदी किस मीडियम में देना चाहते हैं। मैं इंग्लिश को चूज कर रहा हूं। उसके बाद आपको एक एक्सेप्टेंस देना होता है, जो इसके इंस्ट्रक्शंस होते हैं आप उसको उसको समझ चुके हैं। उसके बाद आप स्टार्ट एग्जाम करेंगे। जैसे ही आप स्टार्ट एग्जाम करेंगे तो आपके पास में ये सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे और इसके बाद में आपको कंप्लीट करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको लेकर चल रहा हूं, तो पहला क्वेश्चन है the term ecology was coined by, मैं एक ऑप्शन ले लिया ए ऑप्शन। इसी तरीके से मैं इस पूरे क्वेश्चन को, कुछ क्वेश्चंस को हम करेंगे, सारे क्वेश्चंस नहीं करेंगे। तो इसमें है सेकंड क्वेश्चन को अगर हम इसमें देखते हैं तो इसमें इसी तरीके से थर्ड को भी इसी तरीके से हम कर लेते हैं। मैं ये सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए कर रहा हूं। इसके बाद में हम इसे सेव एंड नेक्स्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं और जब हमारे सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके कौन-कौन से क्वेश्चंस आपने चेक किए हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन बचे हुए हैं, यहाँ पे आपको सारा मिल जाता है। ऊपर में आपको क्लियरली मिल भी जाता है कि 30 क्वेश्चंस आपने विजिट नहीं किए हैं, 15 क्वेश्चंस आपने आंसर नहीं किए हैं, 5 क्वेश्चन आपने आंसर किए हैं, 0 क्वेश्चन आपने रिव्यू किए हैं। इसी तरीके से पूरे डिटेल मिलने के बाद आप इसे सबमिट करेंगे। सबमिट करेंगे तो आपको ये फिर से एक बार रिमाइंडर भी देगा कि आपने इतने क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट किए हैं। तो उस कंडीशन में आपको अगर आप पीछे जाना चाहते हैं तो क्लोज कर दीजिए, या फिर जैसे कि हम आगे बढ़ रहे हैं तो सबमिट टेस्ट कर देते हैं।
हमारा टेस्ट जो है वो सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। जैसे ही आप इस विंडो क्लोज करते हैं तो आपके सामने इसका एक रिजल्ट ओपन होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे सामने में मेरे दिए हुए टेस्ट का रिजल्ट ओपन हो चुका है। फिलहाल मुझे 10 नंबर मिले हैं 100 में से, क्योंकि मैंने नंबर क्वेश्चन ही कम अटेम्प्ट किए थे। इस तरीके से यहाँ पे हमें सारा कुछ मिल जा रहा है कि छत्तीसगढ़ जीएस के तो मैंने कोई क्वेश्चन ही अटेम्प्ट नहीं किए थे, एनवायरनमेंट के मैंने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, उसमें 10 नंबर मुझे पूरे मिले हैं। ओवरऑल रिस्पॉन्स एक्यूरेसी क्या थी मेरी एनवायरनमेंट के हिसाब से, छत्तीसगढ़ जीएस के हिसाब से, नॉट अटेम्प्टेड, इनकरेक्ट और करेक्ट का दिख रहा है। तो क्योंकि मैंने पांच अटेम्प्ट किए थे और पांच के पांच मेरे करेक्ट हैं, इसलिए मुझे ग्रीन में पांच दिख रहा है। इसी तरीके से जो इस टेस्ट में इस टेस्ट में जिसने टॉप किया है उस टॉपर के साथ में भी मेरा जो एनालिसिस है वो इसमें दिखेगा। ये पूरा जो एनालिसिस होता है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। किस कारण से? ये इस कारण से इंपॉर्टेंट होता है कि हम अपनी तैयारी को और कैसा करें कि हम और आगे अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकें। क्या हमारे साथ में जो लोग टेस्ट दे रहे हैं वो लोग कैसा परफॉर्म कर रहे हैं और वो लोग हमारे से कितना आगे हैं, ये हमें बहुत अच्छी तरीके से पता चल सकता है। ये फायदा होता है एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म का, जिसमें डिजिटली आप सारी चीजों को एनालाइज कर लेते हैं। तो जैसा कि अब हम लोगों ने टेस्ट कंप्लीट कर लिया है, तो टेस्ट कंप्लीट करने के बाद में हमें एनालिसिस भी करना चाहिए टेस्ट का कि हमने जो टेस्ट दिया उसमें हमने कैसा परफॉर्म किया और बाकी लोग जो इस टेस्ट को दे रहे थे वो लोग इसमें कैसा परफॉर्म किए हैं, इसमें जो टॉप किया है उसका क्या मार्क्स आए थे। इन सब चीजों का एक एनालिसिस बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है और ये पॉसिबल है हमारे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म के थ्रू जो आप लोगों ने टेस्ट दिया है उस पर। आइए देखते हैं किस तरीके से। सबसे पहले तो हमें हमारे माई टेस्ट पे फिर से वापस जाना पड़ेगा, क्योंकि वहीं पे सारे टेस्ट अवेलेबल होते हैं। आप माई टेस्ट पर गए तो आपके सारे टेस्ट जो हैं यहाँ पर अवेलेबल हो जाते हैं। अब इसमें हमने cgpsc प्रीलिम्स का अभी टेस्ट दिया था, तो इसको हम ओपन करेंगे। इसको आप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपके सारे टेस्ट आ जाते हैं। क्योंकि टेस्ट नंबर 16 हमने दे चुके हैं तो टेस्ट नंबर 16 आपकी कंप्लीटेड मिलेगा। इसी के एनालिसिस को हम चेक करेंगे। अब इसमें जैसे ही आपके सामने टेस्ट नंबर 16 है तो उसमें आपको सबसे पहला जो मिलता है ग्रीन कलर का साइन है, ये आपके मार्क्स को दिखाता है कि आपने कितने मार्क्स उसमें लाए, किस तरीके से लाए। तो अगर हम उस पर क्लिक करते हैं तो आपके 16 नंबर के टेस्ट में आपके 10 नंबर आए थे, वो वापस से आपको पूरा पेज मिल गया जो आपने अभी टेस्ट कंप्लीट करने के बाद देखा था। इसके बाद हम वापस जाते हैं फिर से उसी टेस्ट पे, तो अगला जो साइन है ये टेस्ट डिस्कशन का साइन है। ये भी हम आपको अवेलेबल करवाते हैं ताकि अगर किसी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आप उस क्वेश्चन के ऊपर में अपने डाउट्स को पूछ सके। देखिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो बहुत सारे बच्चों ने अपने डाउट्स को पूछा भी है। इन सारे डाउट्स का आंसर आपको प्रोवाइड किया जाता है। इसके बाद अगर हम अगले पॉइंट पर जाते हैं तो अगला पॉइंट क्या है? अगला पॉइंट है लीडर बोर्ड। यहाँ पे आपको रेड कलर की तीन डंडियां दिख रही होंगी, ये लीडर बोर्ड है। यहाँ पर जैसे ही आप जाते हैं टॉपर के परफॉर्मेंस को आप देख सकते हैं। ओवरऑल कितने एग्जाम, कितने बच्चों ने एग्जाम दिया था? 140 बच्चों ने। मैक्सिमम मार्क्स कितने थे इस टेस्ट में? 100 नंबर के मार्क्स थे। इसमें जो टॉप किया है उन्होंने नम्रता सिंह राजपूत जी ने इसमें टॉप किया है, जिनको 67.36 मार्क्स इनको प्राप्त हुए हैं। इसी तरीके से आप देखेंगे तो सारे टॉप लोगों का इसमें आपको नाम मिल जाएगा।
आगे देखते हैं कि अगला पॉइंट क्या है इसमें। तो अगला जो है आपको आंसर की है। आंसर की के लिए हम कंप्लीटेड में जा रहे हैं। इसमें आपको पीडीएफ दिखता है। पीडीएफ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने उस टेस्ट का पूरा आंसर की ओपन हो जाता है, जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि आपने कहां गलती की थी और सही आंसर क्या हो सकता है। इसी तरीके से अब हम वापस आते हैं अपने माई टेस्ट पर। अटेम्प्ट मोर है, अगर आप फिर से अटेम्प्ट करना चाहें तो आप फिर से इसी टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो मेरा मानना है कि एक टेस्ट को देना ही जरूरी नहीं होता है, एक टेस्ट को देने के बाद में उसके रिजल्ट को एनालाइज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक हमें हमारी कमियां नहीं पता चलेंगी हम उनके ऊपर सुधार नहीं कर पाएंगे। तो इसी आशा के साथ कि आप हमारे टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करेंगे, अपने रिजल्ट को एनालाइज करेंगे और अपने आप को और ज़्यादा तैयार करेंगे cgpsc में क्लियर करने के लिए, cgpsc के एग्जाम क्लियर करने के लिए। मैं आपसे विदा लेता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।